तो स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप। दोस्तों आज हम लेके आए हैं आपके लिए kids store business आप कैसे कर सकते हैं, जिसमें ए टू जेड सारी चीज़ें बच्चों से रिलेटेड होती हैं, चाहे उनके पैम्पर्स हो गए, कपड़े हो गए या खाने पीने की चीज़ हो गई, ए टू जेड सभी चीज़ें दोस्तों इसमें होती है, जिसे बोला जाता है kids store. हम बात करने वाले kids store की, जिसमें बच्चों से रिलेटेड सारी चीज़ें होती हैं और इसको आपको कहाँ खोलना है और आपको इसमें खोलने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है, साथ ही आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इससे अर्निंग कितनी होने वाली है और आपको कहाँ खोलना है जो आपके लिए अच्छा रहे, स्टार्ट कर सकते हो। साथ ही और भी बहुत कुछ से बात करने वाले जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, जिसके बाद आप ये business आराम से और आसानी से आप खोल सकते हो। साथ ही दोस्तों पॉइंट आप अच्छे से समझना, एक भी पॉइंट आप स्किप मत करिएगा। साथ ही दोस्तों और भी इसी तरह की एजुकेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी लाइक करें, subscribe करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पॉइंट नंबर वन की बात करें तो यहाँ पे ज़रूरत होती है आपको लोकेशन की। जी हाँ दोस्तों, लोकेशन, जिसमें हम हर business के लिए अलग अलग लोकेशन की बात करते हैं, अलग अलग जगह की बात करते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक लोकेशन की ज़रूरत होगी। ये लोकेशन दोस्तों मार्केट में भी हो सकती है या फिर आप इसे किसी प्राइमरी स्कूल के आसपास भी देख सकते हो। दोस्तों प्राइमरी स्कूल के आसपास देखने का दोस्तों आपको ये फ़ायदा मिलेगा, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके जो माँ बाप होते हैं वो उनको जब स्कूल छोड़ने जाएंगे और वहाँ से जब उनको लेके आएंगे तो उनको आपकी शॉप दिखेगी, तो हो सकता है दोस्तों वो अपने बच्चों के लिए आपकी शॉप से कुछ चीज़ खरीद लें। बाकी दोस्तों अगर ये शॉप आपको मार्केट में मिलती है तो और भी अच्छा है, बाकी आप इसे प्राइमरी स्कूल के आसपास भी देख सकते हो। दोस्तों की बात करें तो यहाँ पे ज़रूरत होती है दोस्तों, हम कोई भी business अगर हम शुरू करते हैं तो उसके लिए प्लानिंग और डॉक्यूमेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप जो भी शॉप लोगे उसका रेंट एग्रीमेंट ज़रूर बनवा लें दोस्तों, ताकि कल को आके मकान मालिक आपको ये ना कहे कि आज हमें काम है आप ये शॉप खाली करो, तो दोस्तों इसमें आपका नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों इसलिए आप ये चीज़ ज़रूर अपने पास कैरी करें। साथ ही दोस्तों अगर आपका business बहुत ज़्यादा बड़ा है तो आप उद्योग लाइसेंस भी ले सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको आज के टाइम में लोग हिसाब किताब तो रखते नहीं हैं, तो ये चीज़ दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो आप अगर अच्छे business में बनना चाहते हैं तो उद्योग लाइसेंस ज़रूर लें और पूरा हिसाब किताब आप अपने पास रखें। दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री की बात करें तो यहाँ पे आप अगर बच्चों का किड स्टोर शुरू कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे आपको बच्चों की बेसिक चीज़ आपको दोस्तों रखनी पड़ेगी ए टू जेड, जिसमें दोस्तों आपको उनका बैग हो गया, लंच बॉक्स हो गया, कार्टून हो गए, पैम्पर्स हो गए, ये सभी दोस्तों जो बेसिक चीज़ है बच्चों की आपको अपने स्टोर में रखनी होगी। दोस्तों पाँच साल तक के बच्चों के लिए जो भी सामान होता है वो आपको अपनी उस kids store में रखने होंगे, जैसे बैग हो गया दोस्तों उनका, लंच बॉक्स हो गया, डायपर्स हो गए, ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों बेसिक जो आपको अपने स्टोर में रखनी होगी दोस्तों। साथ ही दोस्तों अगर हम इंटीरियर की बात करें तो आपको जो इंटीरियर होगा आपकी शॉप का वो कुछ इस तरह होना चाहिए दोस्तों, अगर कोई भी कस्टमर अगर बाहर से आता है तो उसको पता चलना चाहिए कि वो एक बच्चों की शॉप में खड़ा है। उसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, आपकी जो वहाँ पे जो दीवारें होंगी दुकान की उसको आप कार्टून वगैरह कुछ बनवा सकते हो, या फिर उस पर कोई अच्छे अच्छे बच्चों से रिलेटेड कोई पेंट वगैरह, कोई वॉलपेपर वगैरह आप लगवा सकते हो।
साथ ही दोस्तों अगर बाहर के इंटीरियर की बात, बाहर के इंटीरियर की बात करें हम तो दोस्तों आप बाहर कुछ डमीज़ पे कुछ कार्टून, खिलौने ये सब आप लगा सकते हो दोस्तों। तो पॉइंट नंबर फोर की बात करें तो यहाँ पे बात आती है आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप छोटे लेवल की हम बात करें तो यहाँ पे आपको दो से तीन लाख रुपए दोस्तों आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा दोस्तों। मैं दोस्तों आपको kids store के सारे सामान थोड़ी थोड़ी मात्रा में दोस्तों आप उसमें रख सकते हो। साथ ही दोस्तों आप उसमें तो साथ ही दोस्तों जब आपका काम कर चलने लग जाए, आपको प्रॉफिट अच्छा होने लगे तो आप उसमें धीरे धीरे आप उसमें अपना सामान बढ़ा सकते हो दोस्तों। अगर इनकम की बात करें दोस्तों तो आप इसमें आराम से महीने के तीस से चालीस हज़ार महीना आप इसमें अर्न कर सकते हो दोस्तों। बाकी दोस्तों ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने प्रोडक्ट किस तरह से और इतनी अच्छी तरह से आप उसको सेल करते हो। बाकी दोस्तों आपका काम शुरू चलने तक आप इतने अर्न कर सकते हो। तो दोस्तों पॉइंट नंबर फाइव की बात करें तो यहाँ पे ज़रूरत होती है हमको एक मार्केटिंग की। जी हाँ दोस्तों, हम किसी भी business को दोस्तों अगर शुरू करते हैं तो उसको चलाने के लिए हमको ज़रूरत पड़ती है मार्केटिंग की दोस्तों। तो इस तो दोस्तों इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप इसके लिए दोस्तों आप बैनर बनवा सकते हो। उसके बनवाने के बाद में दोस्तों आप उसे मार्केट में लगा सकते हो। साथ ही दोस्तों आप अपने kids store के लिए पैम्पलेट छपवा सकते हो, जो कि छपवाने के बाद आप मार्केट में आप उसे किसी को भी कुछ पैसे दे के आप उसे मार्केट में बंटवा सकते हो। तो दोस्तों इससे क्या होगा, आपकी मार्केटिंग हो जाएगी, आपके जो आसपास के जो भी कस्टमर होंगे या लोग होंगे उनको पता चल जाएगा आपके स्टोर के बारे में। तो दोस्तों आपको मार्केटिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, हो जाता है यहाँ पर। आप चाहो तो दोस्तों एक बोर्ड लगवा के आप अपनी दुकान के बाहर भी लगा सकते हो, जिससे आपके आसपास में कस्टमर अगर गुजरे तो आपकी दुकान की तरफ को वो अट्रैक्टिव हो सके दोस्तों। और भी इसी तरह के दोस्तों बहुत सारे तरीके हैं जो आप मार्केटिंग के लिए आप यूज़ कर सकते हो दोस्तों। ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें आप किस तरह से एक आप किड स्टोर एक ओपन कर सकते हो और आप इसे अच्छी तरह से चला सकते हो दोस्तों। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं। साथ ही दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। साथ ही आ रहे दोस्तों बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें, जिससे हमारे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आपको पहुँच सके। तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अच्छे रहिएगा। जय हिंद दोस्तों।